सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे ज़्यादा पूछे जाने सवाल के बारे में। ये कुछ ज़्यादा एपिसोड्स की सीरीज़ हैं हमारे इस चैनल पे, जहाँ पे हम इन सारे टॉपिक्स को लेके बात करेंगे। आ, कई सारे टॉपिक्स है, कुछ सात से आठ टॉपिक्स है, इनकी कुछ अलग अलग सीरीज़ आएगी, यानी कि सीरीज़ यानी कि अलग अलग पार्ट आएंगे, वन टू यानी एक वीडियो में सब कुछ कवर कर पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए हम अलग अलग लाएंगे। तो आप होपफुली अगर आप ये वाला आ, पूरा देखें, ये वाली वीडियो पूरी देखें, तो ये सारे पार्ट भी आपको जानने ज़रूरी हो जाएंगे। तो आज जो है हम कवर करेंगे टॉपिक वन और दुनिया में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल आ, कि how to win GL, कि आप जीएल कैसे जीते, कि वो जो प्राइज़ है बड़े बड़े उनको हम हासिल कैसे करें, एक रैंक कैसे लाए, क्या करें हम जो आ, हम सिर्फ दुनिया के देखते हैं कि इसकी एक रंग आ गया, इसकी जगह ये होता तो आज हम जीत जाते, इसकी जगह ये होता, ये सी नहीं होता, ये इसको ड्रॉप करके इसको ले लेते, इसको वी सी कर लेते, इसको सी कर लेते तो हम जीत जाते। लेकिन नहीं, आप भी जीत सकते हैं, क्यों नहीं जीत सकते? आ, आ, मैं सिर्फ इतना नहीं बताऊंगा कि आप जीएल कैसे जीते, मैं ये भी बताऊंगा कि one two three four five six सारी रैंक्स आप एक साथ कैसे लाए, यानी वन भी आपकी हो, टू भी आपकी हो, थ्री भी आपकी हो, ऐसा। हम्म, ये एक ही कॉन्सेप्ट से पॉसिबल है, वो मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको कई सारी चीज़ों की जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आ, ये वीडियो में बहुत सॉरी टू से, लेकिन ये वीडियो बहुत लंबी होने वाली है, तो होपफुली आप लोग ये वीडियो पूरी देखें और जानकारी ले कि आप लोग जीएल क्यों नहीं जीत पा रहे हैं, आप क्या-क्या गलतियां कर रहे हैं और इस वीडियो देखने के बाद आप कितना इम्प्रूव करते हैं। ये मेरी गारंटी है कि इस वीडियो के बाद आप इम्प्रूवमेंट लाएंगे अपने अंदर, अपने खुद के अंदर ही इम्प्रूवमेंट देखेंगे। आ, उससे पहले कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि पिच रिपोर्ट, आ, जैसे कि पिच रिपोर्ट जीएल जीतने के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे कि बॉलिंग फेवर है और आप आ, चार चार बैटर लेके जा रहे हैं, ऐसा तो नहीं होगा ना। जब पिच बॉलिंग फेवर है तो आपके पास कम से कम पाँच बॉलर तो होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर, क्योंकि पॉइंट तो वहाँ से आएगी ना, बैटर तो उतना अच्छा नहीं करने वाले। जहाँ पे 120 बनेगा, 120 पे आठ विकेट गिरेंगे तो वहाँ पे बैटर का तो उतना रोल नहीं है ना, ये बात है। दूसरा है प्लेयर एनालिसिस, वो आपको कैसे पता चलेगा? लास्ट गेम्स के स्टैट्स देख के। हाँ, प्लेयर एनालिसिस यानी कि कौन कितने ओवर डाल रहा है। आ, एक बंदा है जो सिर्फ एक ओवर डाल रहा है, उसको बारह रन पड़ गए, उसको अगले ओवर ही नहीं मिल रहा और वो आपकी टीम का सी है, ऐसा तो नहीं होगा ना। आपको स्टैट्स पता होने चाहिए, यानी उसने लास्ट गेम में कहा आप नंबर छः वाले बैटर को कैप्टन कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं चलेगा जीएल में। आपको ऑलराउंडर, जैसे कि कोई ऑलराउंडर है आ, लेकिन आ, जैसे कि पांच बॉलर खेल रहे हैं, मेन बॉलर खेल रहे हैं और आपने ऑलराउंडर को सी बना रखा है, लेकिन उसके तो ओवर कटेंगे ना, क्योंकि पांच मेन बॉलर हैं तो उनको ओवर मिलेगी, ऑलराउंडर के ओवर तो कटेंगे। वैसे लाइनअप्स अपडेट्स होनी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंजरी अपडेट्स, जैसे कि आपका सी इंजर्ड है, यानी कि आपका जो सी है उसको इंजरी कंसर्न है, लाइनअप आती है लेकिन आपने बीस टीमें उतारी हैं तो उसने आप आ, आपने सी किया तो कुछ सोच समझ के ही किया होगा ना, लेकिन आ, वो खेल ही नहीं रहा तो आप किसको करेंगे। लास्ट टाइम लास्ट मिनट में आपको सोचना पड़ता है, आप तुक्के में किसी को भी लगा देते हैं और वो विनिंग से बाहर चली जाती। ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। आपको पहले ही अपडेट्स ढूंढनी है कि आ, ये प्लेयर अवेलेबल है या नहीं है। यूट्यूब पे कई सारी वीडियोज़ अवेलेबल होती है, वहाँ पे अपडेट मिलती हैं और ऑनलाइन अपडेट्स मिलती हैं, कई सारी जगह पे आपको वो अपडेट मिलती है। तो वहाँ पे आप ढूंढिए, गूगल से ढूंढिए आपको मिलेगी, क्रोम से ढूंढिए वहाँ मिलेगी। यूट्यूब पे कई सारे ऐसे चैनल हैं जहाँ पे भी आपको अपडेट्स मिलेगी। और लास्ट ओवरऑल स्टैट्स, यानी कि लास्ट गेम में तो वो बंदा फ्लॉप है, लेकिन आ, आपने लास्ट गेम का स्टैट्स देखा और उसको ड्रॉप कर लिया और अगले गेम में वो सेंचुरी मार जाता है। ऐसा तो, आ, कोई छोटा प्लेयर तो नहीं करता। हाँ मैं मानता हूँ छोटे प्लेयर्स अच्छे प्लेयर है, लेकिन सेंचुरी एक बड़ी चीज़ है ना। आ, उसका आपने ओवरऑल स्टैट्स नहीं देखा। अब उसका स्टैट्स था दस गेम में चार सौ रन और आपने लास्ट गेम देखा जहाँ पे जीरो मारा था, लेकिन उसके अलावा तो नौ गेम में चार सौ रन है ना उसके, तो यानी उसमें वो बात है, लेकिन लास्ट गेम में उसका बैड लक था और आपको उसको ड्रॉप नहीं कर सकते। यानी आपको ओवरऑल स्टैट्स पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप ढूंढिए, यूट्यूब से वीडियो देखिए, कई सारे चैनल हैं आपके पास। एक इस सीरीज़ में ऐसे भी पार्ट आएगा जहाँ पे मैं आपको टॉप यूट्यूबर्स के नाम बताऊँगा, जहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट बेहतर नॉलेज मिलेगी। आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। मैं भी तो सारे गेम कवर नहीं कर सकता ना, इसलिए आपके पास बैकअप ऑप्शन भी होना चाहिए। आप एक चैनल, हाँ टीम अपनी बनाइए, लेकिन सामने वालों की टीम भी देखिए, नॉलेज रखिए अपने पास। ये सारी बातें हो गई। अभी हम चलते हैं कि हमें करना क्या है जीएल जीतने के लिए। हाँ, पॉइंट वन, पॉइंट ए, दुनिया की सोच से अलग। दुनिया के, दुनिया की जो सोच होती है वो जैसे ही विराट कोहली का ही फैक्टर ले लीजिए, दुनिया जानती है उनको, उन, उनको दुनिया जानती है, लेकिन विराट कोहली के रिकॉर्ड्स पाकिस्तान के सामने बहुत अच्छे हैं, ठीक है, मैं समझ गया। लेकिन न्यूजीलैंड, जब न्यूजीलैंड की टीम विराट के सामने आती है, ट्रेंट बोल्ट का वाला फैक्टर आ जाता है फिर से, तो वो उस कंडीशन में दुनिया का फोर्टी परसेंट सी विराट कोहली को जा रही है, लेकिन आप उस कंडीशन में आ, रखिए, टीम में नहीं रखेंगे, वो बहुत बड़े प्लेयर हैं, एक आधे गेम में फ्लॉप होते हैं, हर बार चलते हैं, कंटिन्यूसली फॉर्म में रहते हैं, लेकिन वही बात है ना, आप उनको रखिए, लेकिन सी बी सी मत कीजिए, दुनिया से सोच से अलग। आ, ये सारी तो आप कहेंगे कि तुमने आज तक क्या किया है, आ, कि इतना ज्ञान बांट रहा है। तो ये देखिए, वन रैंक मेरी, टू मेरी, थ्री मेरी, थर्टीन मेरी। आ, कबड्डी की बारी है, ये कबड्डी में है, इसी कॉन्सेप्ट से आई है। ये देखिए, आप कहेंगे छोटे ऐप्स में क्यों बता रहा है, बड़े ऐप्स में भी देख लीजिए, dream eleven three nineteen forty one one seventy four, ये सारी रैंक मेरी है। माई इलेवन सर्कल में भी देख सकते आप, वन रैंक थ्री रैंक मेरी है।
इधर भी देख सकते हैं वन टू ये भी मेरी है। देख लिया ना आपने कि हाँ इस बंदे में बात है। आ, आज की तारीख में क्या है, दुनिया नॉलेज को नहीं समझती, दुनिया रिजल्ट्स को देखती है, इसलिए रिजल्ट्स दिखाने बहुत ज़रूरी हो गए। तो चलिए हम लोग दुनिया की सोच से अलग चलिए इसको हम एज ए एग्जांपल की तरह समझते हैं Dream11 पेज पे जाके। ये देखिए आप, दुनिया की सोच से अलग क्या होता है। आ, कल का गेम है श्रीलंका बनाम बांग्लादेश वाला। आ, इधर देखिए ना आप, सी वी सी कौन बना है, नजमुल हुसैन शांतो। याद हो आपको तो हमने वीडियो में क्या कहा था कि इन्होंने हेड टू हेड में लास्ट गेम इनकी बदौलत ही बांग्लादेश जीती थी। सेम कंडीशन रहीम का भी कहा था, फॉर्म अच्छा है, देख लीजिए। हाँ, लेकिन दुनिया की सोच से अलग इस ड्रीम टीम में क्या हुआ, Wanindu Hasaranga missing, selection percentage ninety plus. आप उनको ड्रॉप नहीं कर सकते, मैं भी कहता हूँ हम ड्रॉप नहीं करेंगे, अब वो आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट होने वाले हैं, लेकिन सी वी सी नहीं किया। जिस बंदे ने सी इनको किया और वी सी फिर उस कंडीशन में आप हाँ, रहीम को कर ले, मेंडिस को कर ले, वो एक अलग चीज़ है, लियांगे को कर दे, लेकिन हसरंगा जो चालीस प्रतिशत लोगों का कैप्टन था वो ड्रीम टीम में भी नहीं आया। ये होती है दुनिया की सोच से अलग, दुनिया की सोच से अलग इस तरह से सी बनाए जाते हैं, यही आपको जिता सकते हैं। दुनिया के साथ आप फिफ्टीन टीम्स दुनिया के साथ बनाइए, लेकिन पांच जो टीमें हैं आपकी वो दुनिया से अलग बनाइए, या फिर आप दस टीम उतारने वाले हैं, आठ टीमें वो दुनिया की बात से बनाइए, लेकिन दो टीमें दुनिया की सोच से अलग बनाइए। यही फैक्टर है जीएल विन और जीएल में लॉस होने का। लॉस जीएल में होता ही नहीं है, सच कहूँ तो। जीएल ऐसी चीज़ है जहाँ आप लॉस को अवॉइड करना जानते हैं। हाँ जीएल में हाँ वो एक अलग बात है कि दस की दस टीमें विनिंग से बाहर रहेगी, तो एक दिन ऐसा भी आएगा जब दस की दस टीमें हंड्रेड के अंदर रहेगी। तो चलिए हम जानते हैं कॉन्सेप्ट नंबर टू और पॉइंट बी को समझते हैं कि यहाँ पॉइंट ए आप लोग समझ गए होंगे कि दुनिया से अलग यानी दुनिया से अलग सी वी सी। हाँ चलिए चलते हैं। हमारा जो पॉइंट नंबर बी है इस how to win GL strategies में जो हमारा पॉइंट बी है वो concept one C in five to six teams. अभी क्या कहा मैंने, दुनिया से अलग सोच। आ, दस टीम उतारने वाले हैं तो आठ, वो जो आठ टीमें हैं वहाँ पे आपकी जो सी है पाँच से छः टीमों में एक ही रखिए। वो आ, जैसे कि आप टीम वन बनाते हैं, एस एल की टीम है, ठीक है। आ, हम लोग वो एग्जाम्पल के तौर पे समझ समझते हैं, ड्रीम पे जाते हैं और वहाँ पे भी आपको एग्जाम्पल के तरीके से आ, समझाता हूँ कि आ, इस कॉन्सेप्ट का यानी पॉइंट बी का क्या लॉजिक है। अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, ये हमारा कॉन्सेप्ट अच्छा लगे तो आप चैनल पे जुड़े रहिएगा हमारे साथ हमेशा, तो आपको अच्छी अच्छी नॉलेज मिलती रहेगी। हाँ, हम आ चुके हैं यूएई वर्सेस स्कॉटलैंड में। एक सी कौन, जैसे कि ये गेम है यूएई स्कॉटलैंड का, वहाँ पे कंटिन्यूसली कौन परफॉर्म कर रहा है, जैक जार्विस।
अच्छा कर रहा है, ऑलराउंड परफॉर्मेंस दे रहा है, चार ओवर पूरे डाल रहा है, थोड़ी सी बॉलिंग विकेट भी है, आप इनको कर लीजिए सी। जैसे कि आप पाँच से छः टीमों में इनको सी कर लीजिए। जैसे कि एक थोड़ी सी लॉजिक बेस्ड टीम बनाइए, मैट क्रॉस को रखिए, जैसे कि वजीम मोहम्मद, जॉर्ज मुनसे, अयान अफजल, बासिल हामिद, जुनैद सिद्दीकी, ब्रैडली लिकरी, हमजा ताहिर, गेविन मेन, जुहेब। जैसे कि ये टीम है सी, इनको रखिए आप। आप टीम रोटेट करिएगा, जैसे कि सी इनको बना दिया हमने, और आ, जैसे कि जुहेब जो रिस्की प्लेयर हैं, हमजा ताहिर, ये दो जो रिस्की प्लेयर, इनकी जगह हम रोटेटन रोटेशन करेंगे। इनकी जगह कभी इधर से हेयर्स को ले लेंगे, कभी सूरी को रख लेंगे, तो कभी इनके बॉलर राजा अखीफुल्ला को रख लेंगे, वैसे हम रोटेट करेंगे। लेकिन वीसी जो है वो जैसे कि ऑप्शन जॉर्ज मुनसे क्वालिटी वाइज अच्छा प्लेयर अच्छा कर रहा है, इनको कर लिया। आ, पहले बॉलिंग है तो डेथ में अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं जुनैद सिद्दीकी, आ, दो टीमों में आ, दो टीमों में इनको कर लिया, दो टीमों में इनको कर लिया, आ, एक टीम में हामिद को कर दिया। इस तरह से वो जो एक सी वाला कॉन्सेप्ट है, अगर जैक जार्विस जो है वो छल गए हैं ना, तो ये पांच टीमें अच्छी हो जाएगी आपकी, पांच टीमें ऊपर जाएगी। और अगर ये वीसी बनते हैं या ये वीसी बनते हैं तो आपकी टीम और ऊपर जाने लगेगी। अगर ये फ्लॉप हुए तो बात अलग है, लेकिन अगर ये छल गए तो आपको एक अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। यही कहते हैं concept five captain in one team. हम चलते हैं हमारे प्लान सी की तरफ। सबसे बड़ा और सबसे इम्पोर्टेंट है डोंट टारगेट करोड़ जीएल, यानी कि वो जो 1.5 सी आर दिखते हैं, वन सी आर दिखता है, आ, फिर वो आपके टू सी आर दिखते हैं। आईपीएल में जो है वहाँ पे तो दो दो करोड़ दिखेंगे, वहाँ पे आपको, हाँ आप खेलिए, मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन दस टीम के अंदर खेलिए, बीस टीम हाँ लगा सकते हैं आप, मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन वो उस तरह से नहीं कि मेरे को लगाना ही लगाना है। कुछ लोग होते हैं ना, अस्सी अस्सी टीमें लगाएंगे, चार अलग अलग आईडी से, हाँ, फिर पाँच पाँच अलग आईडी से सौ लगा देंगे, उस तरह से नहीं। आ, आपको ऐसा करना है तो दो आईडी से छोटे जीएल पे ट्राई कीजिए, बीस हज़ार वाला होता है, पचास वाली होती है, दस वाली होती है, वहाँ पे ट्राई कीजिए ना, जहाँ पे आपको कॉन्फिडेंट है कि हाँ ये होगा तो वहाँ ट्राई कीजिए। और स्मॉल जी एल्स में क्या है, वहाँ पे जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो आपके जहाँ पे आपको one point one C R जो है वहाँ पे आपके चांसेस जो है zero point zero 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 percent रहेंगे, तो आपके जो है वहाँ पे नाइन के वाले में आपके जो चांसेस, अगर आप इलेवन टीम्स के साथ जाते हैं तो वहाँ पे आपके चांसेस जो रहेंगे लॉजिकली वो रहेंगे two point eight zero percent. इतने परसेंट चांसेस जब इंक्रीज़ हो जाएंगे ना तो आपके चांसेस बढ़ रहे हैं जीतने के। यही कॉन्सेप्ट है आ, सी। अगर हम बात करें नेक्स्ट कॉन्सेप्ट नंबर डी के बारे में तो आ, यही है कि वो करोड़ वाली जीएल ना करे और छोटे गेम्स को टारगेट करे, वहाँ पे आपके जीतने के चांसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे, क्योंकि लोगों को नॉलेज कम होगी, छोटे गेम्स पहले तो बहुत कम लोग ही कवर करते हैं। आ, कवर भी बहुत लेस लोग करते हैं डोमेस्टिक गेम और लेकिन वहाँ पे चांसेस जो है वो इंक्रीज़ हो जाते हैं। जो लोग कवर करते हैं वो लोग अच्छा करते हैं क्योंकि वहाँ पे जो लोग जैसे कि नाइन परसेंट लोग जो होते हैं उनके पास नॉलेज होता है और बाकी जो फिफ्टी परसेंट लोग होते हैं वो दूसरे के टेलीग्राम चैनल से आते हैं, ठीक है? तो उनका क्लैश होगा और बाकी के जो बचे फोर्टी परसेंट लोग हैं ना, उनको नॉलेज नहीं होता है। वो जो लेस परसेंटेज है ना फिफ्टी नाइन परसेंट वहाँ पे विनिंग चांसेस इंक्रीज़ हो जाते हैं। और आ, ये एसएल की बात थी, अगर हम बात करें तो जीएल में भी वही चांसेस इंक्रीज होते हैं। आप छोटे गेम्स में एक एक चेंज करके ज़्यादा से ज़्यादा टीमें बनाइए। आप बड़े गेम को ट्राई करेंगे आप लोग, मैं नहीं कहता मत कीजिए, क्योंकि ये करोड़ एक ऐसी चीज़ है जिसको हर कोई चाहता है कि हम पाए, लेकिन छोटे गेम्स को भी साथ साथ टारगेट कीजिए, आपको एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। आप रिसर्च कीजिए, एक दो घंटा दीजिए गेम में, तो अगर आप इतना टाइम देंगे ना, बड़े गेम को इतना टाइम देंगे तो शायद वहाँ पे जो है वो ninety nine point one percent chances आपके वन परसेंट चांसेस है सक्सेस होने के, लेकिन इधर टार टाइम देंगे तो फिफ्टी परसेंट चांसेस है आपके सक्सेस होने के। अब नेक्स्ट, सेफ और unique both mixtures use. Next जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो है कि आप सेफ भी जाइए, जैसे कि आप बीस टीमें उतारते हैं तो पंद्रह टीमों में सेफ लॉजिक, तो पाँच टीमें में हाई रिस्की लॉजिक। हाँ, तो आप अगर दस बता बनाते हैं तो आठ टीमों में सेफ लॉजिक, क्योंकि आठ के तो फिर आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिल जाएगा, क्योंकि आप थोड़े सेफ जा रहे हैं। लेकिन वो जो दो टीमें होगी अगर वो छली तो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड के अंदर आएगी, और वो नहीं छली तो विनिंग से बाहर जाएगी। वो वाला लॉजिक यूज़ कीजिए, आपको इम्प्रूवमेंट मिलेगी। क्योंकि आप अगर सारी की सारी बीस की बीस टीमें रिस्की लेके जाएगी, छलेगी तो वो सारी सौ के अंदर, अगर नहीं छली तो आपके वो जो बीस टीम्स के है वो सारे छले जाएंगे। वो वाला लॉजिक है। आप अगर आप हाई रिस्क ले सकते हैं तो हाँ करिए, बीस टीम में रिस्क लीजिए, लेकिन अगर आप वो लो इन्वेस्टर है ना तो नहीं, आप पांच टीमें उतारते हैं तो तीन में सेफ, दो में रिस्की, ऐसा। अगर हम बात करें use correct rotation at correct place and play with logic in GL, ये भी हम एग्जाम्पल के तौर पर समझेंगे Dream11 पे। ये सबसे बड़ा बड़ी चीज़ है हर इंसान के लिए कि आपको जीएल भी जीतना है तो आपको किस तरह जीतना है। जैसे कि आपने आठ प्लेयर फिक्स रख ली, लेकिन वो जो तीन रोटेशन पिक है वो आप किस तरह करते हैं। सी बी सी भी आपके, चलो आठ प्लेयर डी टी में आ गए, सी बी सी भी ठीक परफॉर्म कर गए, लेकिन वो जो तीन प्लेयर हैं जिन जिनको एज ए पंट यूज़ करेंगे वो आपको करेक्शन करने हैं, वो करेक्ट तरीके से लेने होंगे। वो आप क्या करेंगे, बॉलिंग पिच में ज़्यादा बॉल लेने को ट्राई करें, ऑलराउंड न्यूट्रल पिच पे आप ऑलराउंडर के साथ जाए क्योंकि वो बैट विथ बॉल दोनों करते हैं। थोड़ी बैटिंग पिच पे आप आ, क्या कहते हैं, स्पिन पिच पे आप विकेट कीपर के साथ जाए, पेसिंग पिच पे आप वो जो फील्डर होते हैं ना, जो लेग साइड पे होते हैं वो उनके पास कैचेस चांस होते हैं, क्योंकि बाउंसिंग पिच है, एजेस लगेगी, वो हाई जाएगी बॉल, वहाँ पे आठ पॉइंट मिलते हैं आपको, वो सारी चीज़ें होती हैं। जैसे कि यूएई स्कॉटलैंड वाला गेम है, वहाँ पे वो आठ प्लेयर लगभग फिक्स हो जाएंगे, लेकिन वो जो तीन प्लेयर है वो मैं बताता हूँ। जैसे कि यूएई वाला जो गेम है वहाँ पे दुबई की पिच है और थोड़ी सी लो स्कोरिंग पिच है, तो मैं हमजा ताहिर के साथ चला जाऊँगा, जेम्स डिकिंसन के साथ चला जाऊँगा, लुकमैन है, टी सूरी है, क्योंकि वो विकेट कीपिंग कर रहे हैं इसलिए बैटर को कम रखूँगा। आ, लेकिन बैटिंग पिच है वहाँ पे ओली हेयर्स हो जाएगी, अलीशान शराफू हो जाएगी, वसीम मोहम्मद है, ब्रेंडन मैकमुलन है, ऐसे batter extra allrounding neutral pitch होगी तो ज़्यादा ऑलराउंडर रखिए। सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सा फंडा है कि या आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। पिच रिपोर्ट मेन है और साथ में जीएल जीतने के लिए सीवीसी और एक आधा पंट पे आ, मैं ये भी नहीं कहता पंट्स भी उतने ज़रूरी है। पंट्स आपको रैंक बहुत अच्छी करके दे सकते हैं, लेकिन उस टीम में भी अगर आपके सी वी सी सही नहीं है ना तो आप नहीं जीत सकते। तो आपको ज़रूरी है आपके सी वी सी परफेक्ट बैठाना। होपफुली आप लोगों ने इस सीरीज़ की पार्ट वन में कुछ समझा होगा। आ, इस सीरीज़ का पार्ट टू भी जल्द आएगा और होपफुली हम लोग अच्छा करेंगे और इस सीरीज़ के ज़रिए आप लोग पूरी तरह से Dream11 को समझ जाएंगे। Thank you for the watching this video.